समय आएगा सबसे बड़ा और सबसे लंबा छलांग हम ही मारेंगे।
हेलो एंड welcome guys, आपका एक नए वीडियो में स्वागत है। कई लोगों ने कंप्लेन किया था कि साउंड क्वालिटी बहुत गंदी है, तो साउंड क्वालिटी पे मैंने काम किया है। साउंड अगर आपको देखिए क्लियर आ रहा होगा, ऑडिबल होगा, ठीक है। तो ये मैंने मेन फोकस दिया था इस पर। ईयरफोन लगाने के लिए एक मैडम जी ने कहा था, तो ईयरफोन नहीं, मैं एक्चुअली माइक्रोफोन यूज़ कर रहा था, बट उस टाइम पे काफ़ी स्लो मैं बोल रहा था, इसलिए आपको सुनाई नहीं दिया। अब मुद्दे की बात पे आते हैं। यूनिट थ्री और unit four, sorry unit two, unit three आज मैं आपको चैनल पे वीडियो डाल दूंगा। यूनिट फोर और यूनिट फाइव कल आएगा। थोड़ा काम की स्पीड बढ़ी है, बट थोड़ा सा मेरी तबीयत भी ख़राब है मेरी, इसलिए वीडियो लेट हो सकती है। बट ये है कि अब वीडियोस कलेक्शन में आएंगे, ठीक है, दो से तीन वीडियो एक दिन में आएंगी। तो आज जो है, जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो यूनिट टू के बारे में होगा। हाँ गाइस, कई लोगों ने पूछा था कि आपसे कांटेक्ट कैसे हो, हमें और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, तो उसके लिए मैंने आज ही इंस्टाग्राम पेज बनाया है। और इंस्टाग्राम ये देखिए ऊपर दिख रहा है ना आपको, स्मार्ट INGINEER BABU, ठीक है, इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करो, ठीक है। चलो फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। चलो फिर शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो आज का जो वीडियो है बेसिकली हमारा बेस्ड है यूनिट टू पे, ठीक है, यूनिट टू CSS. तो इसमें अगर देखें कॉन्फिडेंशियलिटी पॉलिसी चैप्टर का नाम है, इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। तो इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की श्रेणी में पहला क्वेश्चन है what do you understand by security policy. Guys बहुत पूछा जाता है, और इससे भी अगर कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो वो है सेकंड वाला, व्हाट इज रूटकिट अटैक्स, ठीक है, ये बहुत आता है, ठीक है। रूटकिट अटैक्स आपको मिलना ही मिलना है, दो नंबर में तो नहीं आएगा, मगर ये है लॉन्ग आंसर में आपको दस से साढ़े बारह नंबर में आपको जरूर दिखेगा, ठीक है। एक्सप्लेन बीएम बेस्ड आइसोलेशन, ये भी पढ़ के जाना है। एक्सप्लेन कन्फाइनमेंट प्रिंसिपल्स, हंड्रेड परसेंट दीजिए गाइस इसको, हंड्रेड परसेंट, ठीक है। What is intrusion detection system with diagram, अगर ये क्वेश्चन नहीं देखा तो नंबर कटवाने की जिम्मेदारी आपकी होगी, ठीक है। इंट्रूजन डिटेक्शन सिस्टम जरूर देख के जाना है आपको। फिर what is privileges and explain the Unix and process ID in terms of privileges, ये क्वेश्चंस में से मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता दे रहा हूँ, ठीक है। हंड्रेड परसेंट कौन कौन से क्वेश्चंस को आपको देना है और कौन कौन से क्वेश्चंस को थोड़ा कम भी दोगे तो चल जाएगा, तो मैं बता देता हूँ एक मिनट। हंड्रेड परसेंट आपको जिन जिन क्वेश्चंस को देना है वो है ये क्वेश्चन, ठीक है। ये आपका hundred percent, hundred percent, hundred percent, छोड़ रहा हूँ इसको। Confinement principle hundred percent, intrusion detection system two hundred percent, ठीक है। बाकी इन दोनों को भी छोड़ना नहीं है आपको, ठीक है। ये दोनों भी थ्री एंड सिक्स, ये और ये, इन दोनों को भी छोड़ना नहीं है, इन दोनों को भी करके जाना है आपको। क्यों? रीजन ये है कि पहला पेपर हुआ है AKTU का, इसलिए एनालिसिस में दिक्कत हुई है, मगर जो पूछा जाता है वो मैंने चार से पाँच टॉपिक्स आपको बता दिए हैं, ठीक है। तो इनको ज़रूर करके जाना, और जिनको भी मुझसे कांटेक्ट करना है वो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, ठीक है। स्मार्ट INGINEER BABU, आपको अ, अगली वीडियो भी अभी मिल जाएगी यूनिट थ्री की, ठीक है। यूनिट थ्री, अ, जो कि मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ और वो अभी अपलोड भी हो जाएगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ शेयर करो। अ, इसमें अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है, देखो सिंपल सी बात है यार, कोडिंग वगैरह है नहीं इसमें, इसलिए कोई भी ऐसा टफ टॉपिक है नहीं जिसको मैं आपको ना बताऊँ। बट मैं अभी भी कह रहा हूँ, rootkit attacks, intrusion detection system, ये सब क्वेश्चन अगर छोड़ दिया तो मुश्किल में पड़ जाएंगे आप, ठीक है। तो इन सबको मेन फोकस देना है आपको। और अगली वीडियो आ रही है उसको भी शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, लाइक करो वीडियो को, सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब करते हो ना तो एक मोटिवेशन मिलता है, और वीडियो को लाइक जब करते हो ना तो अलग से आ जाता है जुनून कि हाँ अगली वीडियो अब टाइम पे बनानी है, क्योंकि कोई वेट कर रहा है, ठीक है। और एक प्रॉपर वे की वे से कोई वेट कर रहा है, ठीक है, इसलिए अच्छा लगता है। चलो फिर, अ, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। ज़्यादा लंबी नहीं करना चाहते इस वीडियो को। लव यू ऑल, और ऐसे ही प्यार बनाए रहो, ठीक है। ऐसे प्यार बनाए रहोगे तो वीडियो ऑन टाइम मिलती रहेगी। अब एक्सेस वीडियो आएगी, ठीक है, एक वीडियो एक बार में नहीं आएगी, अब से दो या तीन वीडियो एक साथ आएंगी, ठीक है। एक दिन में आपको दो या तीन वीडियो मिलेंगी। बस चैनल को सब्सक्राइब करो और ऐसे ही कमेंट करते रहो, जो भी चाहिए आपको, जो सब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। मैं लगा हूँ यार आपके लिए पूरी शिद्दत से, आपको वीडियो मिलेगा on time. Love you all, bye.